नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो खासकर किसानों के लिए और ख़ासकर मुर्गी पालकों के लिए है। इस वीडियो में हम एक ऐसी नस्ल के बारे में बताने जा रहे हैं जो अभी हाल ही में ब्राज़ील के किसानों ने विकसित की है। इस नस्ल को विकसित करने में किसानों को बीस साल से भी अधिक का समय लगा है। इस मुर्गी की जो नस्ल है इसकी खासियत ये है कि इसकी जनरल लंबाई एक सौ बीस सेंटीमीटर से एक सौ पचास सेंटीमीटर के बीच होती है और एक जनरली एक पक्षी की मतलब एक मुर्गे की कीमत चार हज़ार यूरो तक हो सकती है। मतलब इस मुर्गे को पैदा करने के लिए, बड़ा करने के लिए उतना ही खर्चा उठाना पड़ेगा जितना एक साधारण मुर्गी को बड़ा करने में खर्चा किया जाता है, उतना ही चारा, उतना ही पानी, लेकिन थोड़ा स्पेस ज़्यादा चाहिए इसको। एक थोड़ा सा इसका ये है कि स्पेस ज़्यादा चाहिए इसको। इसकी उम्र भी साधारण मुर्गियों से ज़्यादा होती है, लगभग बीस साल तक ये जीवित रह सकती है, तो साधारण मुर्गियों से ज़्यादा होती है। तो इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। लगभग बीस साल पहले जब ब्रून ब्रूबेंस रूबेंस ब्रेंज, एक किसान का नाम है रूबेंस ब्रेंज, ने मुर्गी पालन शुरू किया था तो उन्होंने कल्पना भी नहीं की होगी कि इन पक्षियों को पालने से उनकी वित्तीय आय या जानवरों के आकार दोनों ही मामले में इतने बड़े पैमाने पर पहुंच जाएंगे। ब्रीडर ने कहा कि उनकी कंपनी एविकुल्टूरा गिंगाटे या फिर जाइंट poultry farming ऐसे पक्षियों का उत्पादन करती है जिन्हें शुद्ध नस्ल रूप में लगभग चार हज़ार यूरो में बेचा जा सकता है। यह सामान्य मुर्गे की कीमत से लगभग एक हज़ार गुना अधिक है। दुनिया की सबसे बड़ी नस्लों में से एक है इंडियो गिंगाटे, मतलब इस नस्ल का नाम है इंडियो गिंगाटे, जाइंट इंडियन मुर्गा है ये। ब्राज़ील में विकसित घरेलू मुर्गे की एक नस्ल है। यह दुनिया में सबसे बड़ी मुर्गी की नस्लों में से एक है। विशेष रूप से इसकी ऊंचाई के संबंध में जो लड़ाकू नस्लों के साथ फ्री रेंज नस्लों को पार करने का परिणाम है। ब्रेंज के अनुसार नस्ल देहाती है, मतलब गांव में पैदा हुई है। इसमें मांस और अंडे की उत्पादकता का स्तर उत्कृष्ट, मतलब सबसे ज़्यादा मांस और अंडे उत्पन्न करते हैं ये। यह नस्ल जो दुनिया की सबसे भारी नस्लों में से एक है, को प्रजनन स्टॉक में सुधार के लिए अलंकरण और अन्य नस्लों के साथ संकरण के लिए अनुशंसित किया जाता है, जहां पर एक नर मुर्गे की लंबाई एक पॉइंट दो मीटर मतलब एक सौ बीस सेंटीमीटर है और मादाएं लगभग एक मीटर की ऊंचाई तक हो सकती हैं। एक साल में लगभग तीन सौ के आसपास ये मुर्गी अंडे देती है, तो अंडे भी एक अधिक मात्रा में उत्पन्न करती है। जनरली इसका रंग काला होता है और भारतीय जंगली मुर्गे से ये मिलती जुलती है। इसकी अधिक हाइट होने के कारण इसका वेट भी ज़्यादा होता है और ज़्यादा वेट होता है तो ये मांस उत्पादन करने के लिए भी अधिक उपयोगी है। तो अगर आप इस नस्ल के बारे में ज़्यादा जानकारी करना चाहते हैं तो मैं कुछ लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, आप उन लिंक पर जाकर इनको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं। और आने वाले समय में इसके कुछ पक्षी आपको भारत में भी उपलब्ध करवाए जाएंगे, ताकि आप भी इन, इनका पालन करके आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकें। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।